इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आप हेडिंग्स को बहुत ही ईजी तरीके से फॉर्मेट करना चाहते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त अपने कस्टम style में, तो हम किस तरीके से कर सकते हैं। अब हेडिंग्स का पर्पस क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल मैं इस heading को सिलेक्ट करता हूँ, Home टैब पे जाता हूँ। अब यहाँ पर स्टाइल्स के अंदर ये जो सेक्शन है इसमें हेडिंग्स, सब हेडिंग्स, टाइटल्स की ऑप्शन होती है, तो हमने इसको हेडिंग्स कर दी। अब ये heading का style बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन इसका एक पर्पस भी है। अगर मैं आपको सेकंड heading भी हाईलाइट करके दिखाऊं, थर्ड heading इस तरीके से हम हाईलाइट कर देते हैं। ये जस्ट मैं एक स्लो प्रोसेस आपको बता रहा हूँ, मैं अभी आपको और तरीके बताऊंगा इसके, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल हमने हेडिंग्स को ये इस तरीके से फॉर्मेट कर दिया। अब अगर हम चाहें तो ये डॉक्यूमेंट को एज अ Topic भी यूज़ कर सकते हैं कि अगर हम heading वन पे क्लिक करेंगे तो ये heading वन पे मूव हो जाएगा, सेकंड heading पे क्लिक करेंगे तो सेकंड heading पे मूव हो जाएगा, जस्ट लाइक सम टॉपिक्स। तो ये टॉपिक्स अगर आप या हेडिंग्स के नाम एज अ टॉपिक्स देखना चाहते हैं तो व्यू के टैब पे जाके हम यहाँ पर नेविगेशन पेन को ऑन करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो भी heading पे हमने मूव करना है वो तमाम हेडिंग्स ईजीली हम मूव कर सकते हैं। तो जस्ट इमेजिन कि अगर आपका 50 पेजेस का डॉक्यूमेंट हो या हंड्रेड्स ऑफ पेजेस का डॉक्यूमेंट हो तो ये हेडिंग्स का कितना फ़ायदा हो सकता है हमें। अब हम देखेंगे कि हेडिंग्स को फॉर्मेट करने का फास्ट तरीका, क्योंकि हमारे पास हेडिंग्स बहुत ज़्यादा है। तो we will learn a smart way of doing things. तो सबसे पहले हम अपनी heading को कस्टमाइज़ कर लेते हैं however we want. For example मैं अपने style के हिसाब से इसको करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ इसको बोल्ड कर दें, इसको हम ये टेक्स्ट style दे दें, ठीक है। इसको हम साइज़ जो है वो इसका 14 कर दें लेट्स से, इसका कलर हम लेट्स से ये कर दें, और this is my final formatting. अब हम क्या कर सकते हैं, हम चाहते हैं कि ये तमाम की तमाम heading जो है इसकी फॉर्मेटिंग हमारी डिफ़ॉल्ट heading की फॉर्मेटिंग बन जाए। तो हम सिंपली यहाँ पर आके राइट क्लिक करेंगे heading पे, इसको सिलेक्ट करके मेक श्योर कि आपका ये heading जो आपने कस्टमाइज़ बनाई है अभी, इसको ज़रा सा साइड पे कर देते हैं। मेक श्योर कि ये जो कस्टमाइज heading हमने बनाई है ये सिलेक्टेड हो। सिंपली आपने क्या करना है, इसको डिफ़ॉल्ट बनाने के लिए इस heading पे राइट क्लिक करना है और update heading one to match selection. जैसे ही हमने ये किया तो देखें हमारी heading वन ये बन गई। अब अब कितना आसान है इसको फॉर्मेट करना। सिंपली सिलेक्ट करेंगे heading वन, सिंपली सिलेक्ट करेंगे heading वन, कोई कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, कोई हमें फॉर्मेट पेंटर का ऑप्शन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से बहुत ही ईजीली हम इसको फॉर्मेट कर सकते हैं। अच्छा, लेकिन अगर हम इसको और भी क्विकली करना चाहते हैं तो एक सिंपल सी शॉर्ट की है, सिर्फ आपने हेडिंग्स को सिलेक्ट करना है और कंट्रोल ऑल्ट और वन प्रेस करना है, तो इस तरीके से आपकी heading फॉर्मेट हो जाएगी। अच्छा, अब हम नोटिस करते हैं कि जैसे ही हम heading को फॉर्मेट करते हैं हमारे पास ये आगे वाली स्पेस जो है वो कम हो जाती है। उसकी क्या रीज़न है? पहले हम इसको फॉर्मेट करते हैं। क्या शॉर्ट की थी हमारी? कंट्रोल ऑल्ट और एफ वन। अब हम इसमें थोड़ी सी एडजस्टमेंट करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि इसमें जो फॉर्मेटिंग है इसमें थोड़ी सी स्पेस आ जाए, ठीक है। ये 1.15 होना चाहिए या 1.5 होना चाहिए, ठीक है। अब हमने इस फॉर्मेटिंग को कॉपी करना है और अप्लाई करना है update heading one to match the selection.
अब नेक्स्ट heading को अगर हम फॉर्मेट करके देखते हैं, कंट्रोल ऑल्ट एंड वन, तो हमारे पास सेटिंग ये सही हो गई अब, ठीक है। इसी तरीके से कंट्रोल ऑल्ट एंड वन अब ठीक आ रहा है। और इसी तरीके से you will see the magic here as well. आपको ये जो हेडिंग्स थी जो ऑलरेडी हम फॉर्मेट कर चुके हैं उसको रीफॉर्मेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि हमने heading वन का style ही अपडेट कर दिया, तो ये सब में अपडेट हो गया। So isn't that cool? And just see how amazing our document looks now. So just practice this amazing technique and I'll see you in the next one.